पूर्वी ब्यूटी एंड फैसन में आपका स्वागत है मैं हो उत्पल चौधरी आजबाइन एक ऐसा मसाला है जो लगबग हर भारती घर के किचन में आसानी से मिल जाता है पेट में होने वाली गैस, बदहजमी, बेट लॉस और पेट के संक्रमन को ठीक करने के लिए सदियों से आजमाइन का इस्तेमाल किया जाता रहा है, सुनने में साय थोड़ा सा अजीब लग सकता है लेकिन आजमाइन सहयती नहीं, बलकि स्कीन के लिए भी बहुत फाइदेमन होता है आप कई तरिकों से अजमाइन को अपने स्कीन केर रूटीन का हिस्सा बना सकते हैं और बेदाग निकरी तोचा पर निकरी तोचा पा सकते हैं चेरे पर अजमाइन लगाने से दाग धब्बे, पिंपल्स, ब्लेक हैट्स, ड्राइ स्कीन, ज्हाईयां और जुर्यों से छुटकारा पा सकते हैं आज इस वीडियो में हम आपको बता रहे हैं कि जुर्यों के लिए अजमाइन का इस्तेमाल कैसे किया जा सकता है जुर्यों के लिए कैसे बनैं अजमाइन का फेस पैक जुर्यों के लिए अजमाइन का फेस पैक बनाने के लिए मैं आपको कुछ सम्मगphrी बता रही हैं वो सम्मगरी आप लें अजबाइन एक चमच, पानी एक ग्लास, दूद एक कप, सहद एक चमच अभी इस फेस्पेक को बनाने की बिधी बता रहा हूँ आपको सबसे पहले एक पैन में एक ग्लास पानी को गर्म करें गर्म पानी में एक चमच अजबाइन को एक मिनिट के लिए उबा लें अब इसे ठंडा करके छान लें और पेश्ट त्यार करें अब अजबाइन के पेश्ट में एक चमच दूद और सहद मिला लें जुर्यों को खत्म करने वाला आपका फेस्पेक त्यार हो चुका है इसको लगाने से पहले चेहरे को साप पानी से अच्छी तरह क्लीन कर लें उसके बाद फेस्पेक की एक लेर चेहरे पर लगाएं दस से 20 मिनिट तक इसे अपने को चेहरे पर फेस्पेक को लगा रहने दें जब आपका फेस्पेक सूख जाए तो इसे स्क्रब्ट की तरह क्लीन करें जुर्यों से छुटकारा पाने के लिए आप इस फेस्पेक का इस्तेमाल सब्ता में दो बार कर सकते हैं चेहरे पर अजबान लगाने के फाइदे अजबाइन में एंटी सेप्टिक और एंटी बैक्टरियल गोड होते हैं जो स्कीन पर होने वाले संक्रमण को ठीक करने में मदद करते हैं इस मसाले में पाए जाने वाला पोस्वक्तत तो इसकीन का बिलेट सर्कुलिशन ठीक कर जहाईयों से रहाद दिलाता है आजमाइन के एंटी इंफ्रेंटी गोड तोचा में होने वाली सूजन को ठीक करते हैं तो यह था हमारा आज का वीडियो आपको कैसा लगा कमेंट करके बता हैं धन्यवाद